Good morning all of you. आज मैं भारत के संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का जो एक स्टेटमेंट जो आज भी प्रासंगिक है, अपना महत्व रखता है, शोषित समाज के संदर्भ में बहुत ही महत्वपूर्ण बात कही कि शिक्षित बनो, संगठित बनो और संघर्ष करो। भारत का शोषित समाज जाति और धर्म के नाम पर बहुत बिखरा हुआ है। जब भी किसी अच्छे मुद्दे को लेकर भी जब मंच बनाया जाता है तो शोषितों में बड़ा संगठन का अभाव पाया जाता है। उन लोगों को संगठित करना एक जटिल कार्य हो जाता है। पर जब तक उनकी इस बात को आगे नहीं बढ़ाया जाएगा, भारत का जो शोषित समाज है वो आगे नहीं बढ़ पाएगा। शोषित लोगों की संख्या किसी जाति या धर्म के दायरे में सिकुड़ी हुई नहीं है, बल्कि सर्वव्यापक है, यूनिवर्सल, यानी वो चारों तरफ फैली हुई है, जगह जगह, हर गांव में, शहर में, हर जाति में, धर्म में, समुदाय में, उसका कोई संबंध किसी विशेष दीवार से नहीं है। लोग अपना, अपनी पीड़ा जब बताते हैं, परेशान होकर, व्यथित होकर, दुखी होकर और अवसाद से भर जाते हैं और सामाजिक प्राणी के नाते जब साझा करते हैं तो दुख हमें भी होता है कि भाई ये परेशान है और इसको वो लाभ नहीं मिला। लाभ भी किस अर्थ में, मैं उसी पर आज जा रहा हूँ। हमारे यहाँ महिला चिकित्सकों की भारी भरकम कमी है। फीमेल डॉक्टर्स, कल यही चर्चा चल रही थी राजस्थान राज्य के संदर्भ में। उत्तर प्रदेश, बिहार की बात तो बाद में की जाए, वहाँ के हालात तो राजस्थान से भी क्या मिलेंगे वो तो कुछ अध्ययन करने पर और बात सामने आएंगी। पर मैं राजस्थान के संदर्भ में बात करूँ, मेरे पास एक भूतपूर्व सैनिक बैठे थे और उनकी बेटी के जो मेडिकल प्रवेश परीक्षा में अच्छे अंक आए, परंतु कुछ अंकों से रह गई। उनका कहना था कि कुछ अंकों से रह गई, यानी कहने मतलब सत्तर प्रतिशत के आस पास अंकों के बावजूद भी उसका चयन नहीं हो पाया। बात यहाँ थी।
किसमें नहीं हो पाया? एमबीबीएस में दाखिला नहीं हो पाया। बहुत से बच्चे, एमबीबीएस एक बहुत बड़ी चिकित्सा की उपाधि नहीं है। आज मैं सामान्य बात ये चर्चा कर देना चाहता हूँ, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया भी सार्वजनिक बहस करना चाहे तो मैं बता सकता हूँ कि एमबीबीएस चिकित्सक को बहुत भारी कार्य नहीं करना होता है। वो एक सामान्य चिकित्सा सेवाओं को अंजाम देता है। मुट्ठी भर दवाओं के नाम सीखना और यानी वो ज़्यादा शल्य क्रियाओं से जुड़ा उसका कोई ज़्यादा करियर नहीं होता है, वो बाद की मास्टर डिग्रीज की बातें हैं। तो मेरा मतलब ये है कि एमबीबीएस की डिग्री को बड़ी एक सामान्य डिग्री बनाने की ज़रूरत थी यहाँ, ताकि सामान्य चिकित्सा, जनरल मेडिसिन की जो सर्विस जो थी लोगों को, सामान्य चिकित्सा सेवा जो थी वो ताकि लोगों को मिले, इस चीज़ की ज़रूरत थी। तो इस बात को मैंने साझा किया उनसे कि भाई देखो कितने दुख की बात है, राजस्थान में जो साढ़े तीन करोड़ के आसपास महिलाएं हैं उनके लिए कितनी महिला चिकित्सकों की ज़रूरत है और कितनी हैं, और इतने बड़े राज्य में एक भी सरकारी या निजी कोई महिला मेडिकल कॉलेज नहीं है। पूरे राज्य में जिसका क्षेत्रफल जापान से थोड़ा ही कम है, उस राज्य के हालात हैं। तो मैं वहाँ की जनता को बताना चाहता था कि जो राजनीतिक लोग हैं, पक्ष विपक्ष जो भी हैं, हालांकि हमने पहले कहा था कि चैनल किसी का ये नहीं, मैं वहाँ ये कहना चाहूँगा कि दो जो बड़े नेता राजनीति करते हैं, जैसे तमिलनाडु में कभी वॉशिंग मशीन और रंगीन टीवीज का मुकाबला होता है, हम देंगे हम देंगे, ए I D M के और डी एम के में, तो वहाँ भी जो लोग राजनीति कर रहे हैं उनका हमें किसी पक्ष से मतलब नहीं, परंतु पक्ष और विपक्ष दोनों ही इस मामले में पूरे बेशर्म है। मैं ये कहना चाहता हूँ, मैं ये देखा भी है वहाँ कई नेताओं से बात कर कर, टॉप के बदतमीज हैं एक से एक। चुगली, एक बच्चे ने पढ़े लिखे ने पूछा था कि अंकल जी चुगली क्या होती है? मैंने कहा बेटा ये पीछे से, सामने मुंह पर कहना आलोचना होती है और पीछे से बुराइयां करना ये चुगली हो गई। तो यानी एक दूसरे नेताओं की आलोचना या चुगली करना, मैं उनकी पीछे से हूँ, ये नहीं चाहिए हमें इस तरह की राजनीति। हम सकारात्मक दिशा की तरफ जा रहे हैं। हमने जब हमारा महिला विश्वविद्यालय जो कुहाड़वास की जो बात उठाई, उसका सबसे पहले हम चाहते हैं कि विश्वविद्यालय की नींव के साथ ही उसी के अंदर सबसे पहले महिला मेडिकल कॉलेज जो मैं आज लाना चाहता हूँ। और मैं राजस्थान की राजनीति में जो लोग सक्रिय हैं, सांसद, विधायक, किसी भी दल से संबंधित, मैं किसी एक की बात नहीं कर रहा हूँ। और मैंने पहले कहा था ना, हम किसी की यहाँ प्रशंसा आलोचना करने बैठे हैं, हमें हमारा काम से मतलब है कि महिला मेडिकल कॉलेज की नींव विश्वविद्यालय परिसर में सबसे पहले रख दी जाए। और मैंने उस सैनिकों को कहा कि भैया आप बेकार की गालें न बजाएं, पूरे दिन लोगों की बुराई या बुराई करना या जन मुद्दों की ज़रूरत है। कई बैठे थे वो लोग आपस में नेताओं के एक दूसरे को गाली गलौज करते रहते, उनको अच्छी बातें अभी तक सीखी नहीं है। हम नेता कोई बुरा नहीं होता, नेता के व्यक्तिगत रूप से हमें नहीं किसी की दुश्मनी और दोस्ती नहीं है हमारी। हमारी जैसे आज हमारा जो मुद्दा है, हमारी बहन बेटियों के लिए, हमारे वहाँ के क्षेत्र के लोगों के लिए, महिलाओं के लिए जो चीज़ बन रही है, जो हमारा समर्थन करता है, जो हमारा साथ देता है, सकारात्मक सोच का जो व्यक्ति है, वो व्यक्ति हमारा ईश्वर करे कि नेता बने और आगे तक बने, उसको हम बड़ा तहे दिल से समर्थन देते हैं। परंतु जो लोग इस तरह की अच्छी बातें सुनकर दूर भगते हैं कि पता नहीं मुझे क्या देना पड़ जाएगा, मुझे क्या करना पड़ जाएगा, या ये मुद्दा उठा दिया तो वरिष्ठ नेता मेरे से चिढ़ जाएंगे, इस तरह की बातें भी आती हैं कि आपने मुद्दा क्यों उठाया, ऐसे तो पूरे राज्य मांगने लग जाए। नहीं भैया, ऐसे नहीं मांग रहे। सबसे पहले यहाँ डोनेशन भी हमारे पास, सारी चीज़ें, ज़मीन भी है, और ऊपर से सबसे बड़ी बात यह है कि दिल्ली के नज़दीकी देर सवेर हर चीज़ का विकास होना है। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, बाड़मेर का बच्चा झुंझुनू यहाँ बॉर्डर पहुँच जाएगा, परंतु यहाँ का बच्चा बाड़मेर जाना बड़ा जटिलकारी हो जाएगा। दिल्ली नज़दीक है और दिल्ली कोई छोटा शहर नहीं है, न्यूयॉर्क और टोक्यो की तरह। अगर दिल्ली एनसीआर को मिला लिया जाए तो आजकल इसकी आबादी चार करोड़ के आसपास बैठती है और ये यहाँ से बहुत नज़दीक है। आजकल बड़े जो ये एक्सप्रेस हाईवे बन रहे हैं तो वहाँ से कोई दो घंटे की दूरी रहेगी। यदि एक्सप्रेस हाईवे अगर माना जाए, अधिकतम एक दो घंटे की दूरियाँ हो जाएंगी, कोई दूर ज़्यादा दूरी पर स्थित नहीं है। तो मैं विशेष रूप से कहूँगा कि महिला विश्वविद्यालय के बारे में लोगों को ये बताया जाए कि यहाँ इस विश्वविद्यालय की नींव के साथ ही महिला मेडिकल कॉलेज भी इसके अंदर बनना है। और मैं ये कहूँगा विशेष रूप से मेडिकल काउंसिल और सबको, भैया ये चर्चा कर लो, एमबीबीएस की उपाधि बड़ी सामान्य, बड़े प्रतिभाशाली बच्चे बेचारे बर्बाद हो जो करके डॉक्टर बन के सेवा करना चाहते हैं हमारे देश में डॉक्टर, यार उनको डिग्री कर लेने दो, तुम्हें कोई दिक्कत है क्या? अपने खर्चे पर कर रहे हैं, अपनी मेहनत से कर रहे हैं। इन सीटों को ज़्यादा बंद करना ज़रूरी नहीं है। मैंने पहले ही बताया था कि हब बने एजुकेशन का, हब का मतलब ये जो बच्चा जो उपाधि करना चाहता है उसको अवसर दिया जाए, कोई बड़ी बात नहीं, अच्छी सोच है। और उसको थोड़ी सी पुरानी जो ऑटोक्रेसी वाली बातें थी, वो राजतंत्रात्मक बातें, वो भाई लोग विकसित ना हो, लोग शिक्षित ना हो, तो वो बातें दिमाग से निकाल दें। लोग शिक्षित भी होंगे और लोग विकसित भी होंगे। तो मेरा विशेष अनुरोध है सभी से, उन सैनिक साथियों को मैंने कहा था कि आज जो आप ये समस्या झेल रहे हो, मुझे पता है बहुत बड़ी समस्या झेल रहे हो। कोई अपने बच्चों को चाइना लोन करवा करवा भेज रहा है, कोई रशिया भेज रहा है, फिर यहाँ आकर उनसे एमसीआई का जो टेस्ट पास किए बगैर, क्वालिफाई किए बगैर वो लोग यहाँ प्रैक्टिशनर नहीं बन सकते। तो बड़ी समस्याएं झेल रहे हैं लोग। उन लोगों को मैं कहूँगा कि वो हमारे मंच पर आएँ। ये मंच इसीलिए बनाया गया है। इस मंच में मैं उनको ये भी कहना चाहता हूँ कि सबसे पहले हमने 21 लाख रुपए घोषित कर रखे हैं और यदि कोई आप देखेंगे इक्कीस लाख रुपये बोलने वाला को विधायक और सांसद अपनी निधि से तो भले ही दे दे, जेब से इक्कीस लाख रुपये हमने कोई छोटा डोनेशन नहीं बोल रखा है। आप छोटे छोटे डोनेशन बोलने वाले भी आगे आए, पाँच हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, ये ऐसी जनता एक सहयोग से चीज़ बन जाएगी। और मैं ये मानता हूँ कि यहाँ के जो हज़ारों गाँव हैं, दिल्ली, हरियाणा और राजस्थान, और यहाँ तक कि गुजरात भी यहाँ से कोई बहुत दूर नहीं पड़ता, मध्य प्रदेश तो और भी करीब है, पंजाब, तो काफ़ी उत्तर प्रदेश राज्यों को यहाँ ये कोई छोटी संस्था नहीं बन रही, परंतु इसके लिए सभी लोग, मैं विशेष रूप से यहाँ के स्थानीय विधायक और पूर्व में के विधायक भी यहाँ दो तीन हैं अभी जो जीवित हैं, जो ऐसे विधायक रहे हैं, यहाँ के लोगों ने उन लोगों को पोषा है, उनको निर्वाचित किया था। मैं उनसे भी कहूँगा कि यहाँ से जो सूरजगढ़ विधानसभा क्षेत्र का हिस्सा है कुहाड़वास, यहाँ से करीब जो निर्वाचित रहे पाँच विधायक जो अभी जीवित हैं, मैं उनसे विशेष पुरजोर प्रार्थना करता हूँ। सुंदरलाल, श्री श्रवण कुमार, श्री सुंदरलाल, श्रीमती संतोष अहलावत, श्री हनुमान प्रसाद और श्री बाबूलाल खांडा। मेरी जहाँ तक नॉलेज अभी शायद पाँच और और कोई हो तो पर ज़्यादा संभावना कम ही मेरे हिसाब से पाँच हैं। पाँच तो और वर्तमान में श्री सुभाष पूनिया सिटिंग एम एल ए है, वर्तमान में विधायक है। मैं अच्छा उनसे विशेष रूप से कहूँगा कि वो यहाँ की जनता ने उन लोगों पर विश्वास जताया था और वो आज उनका ऋण उतारें, आगे आएँ। और जो सांसद हैं खुद जगदीप धनखड़ जो आजकल राज्यपाल महोदय हैं पश्चिम बंगाल के, और जनता ने बड़ी युवावस्था उनको भारी भरकम से इसी धरती ने बहुत आज भी अगर आंकड़ा देखा जाए तो बड़े भारी मतदान उनके पक्ष में किया था, तो वो भी आगे आए, एक बड़े गरिमापूर्ण पद पर बैठे हैं। और जो दूसरे सांसद, वर्तमान सांसद, पूर्व सांसद, तो सभी मिलकर और ज़िले के दूसरे जनप्रतिनिधि, मैं ये भी कहना चाहूँगा कि ये अभी जो आने वाला 2023 का जो विधानसभा चुनाव, उस समय तक जो ये महिला विश्वविद्यालय का जो मुद्दा है, ये जनता की आवाज़ बन जाना चाहिए। ये किसी एक व्यक्ति की ज़रूरत नहीं, मैंने पहले भी कहा था, ये किसी के बाप और दादा की संपत्ति नहीं है, ये समाज की संपत्ति है। ये नई अवधारणा आ चुकी है, कोऑपरेटिव society. इसमें एक साल जो व्यक्ति अध्यक्ष निर्वाचित होता है, अगली बार उसका वहाँ कोई स्थान ही नहीं होता, हटती दूसरी अगर दूसरा अगर मंडल जीत के आता तो वो पूरा जो बोर्ड होगा, शक्तियाँ उसके हाथों में होती हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण अभियान है। जगह जगह लोगों को जागरूक किया जा रहा है, आप भी जागरूक करें। और ये जो पाँचों विधायक, पूर्व विधायक और वर्तमान विधायक से मैं कहूँगा कि इस मुद्दे पर ज़रूर अपनी राय व्यक्त करें, ताकि जनता उनके चेहरे को भाषण देते तो सुना था, ताकि उनके कामकाज और उनकी सोच भी सामने आ सके। महिला विश्वविद्यालय कुहाड़वास इसके बारे में इच्छाओं विधायक और सांसद और ज़िले के विधायक, उनको भी बड़ा लाभ होगा। आज एक बच्ची अगर जोधपुर जा रही है नवलगढ़ से तो उसे पता होना चाहिए नवलगढ़ से जोधपुर तो बहुत दूर है, कुहाड़वास नज़दीक। इसी प्रकार से सीमावर्ती राज्य का महेंद्रगढ़ क्षेत्र जहाँ से रामविलास शर्मा, श्री रामविलास शर्मा, श्री राव दान सिंह, श्री संदीप सिंह, ये तीनों और भी एक दो हैं ऐसे जुझारू व्यक्तित्व के धनी, वो कहते हैं कि हम काफ़ी जनता की सेवक, सेवा करने में हमारी रुचि कुछ ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। तो ये जनता की बहुत बड़ी सेवा, वो भी तीनों भाई इसमें थोड़ा अपना समय दें। और हमने पहल की है और इक्कीस लाख रुपये दे रहे हैं। हम, हमें समिति और संगठन से दूर रखा जाए, हमें कोई दिक्कत नहीं है। हम यहाँ कुछ पाने के लिए नहीं, एक कहते हैं कि असली व्रत यही है बेटियों की शिक्षा के लिए और महिलाओं की चिकित्सा के लिए एक अभियान चलाया है और हम इक्कीस लाख रुपये डोनेशन देंगे उनको। बता देना चाहता हूँ, किसी निधि से नहीं, अपने कठोर पसीने की कमाई से देंगे और किसी लाभ के लिए नहीं, बिल्कुल नहीं। कहीं नाम मत लिखना कि इक्कीस लाख दिए थे, किसी कागज़ पर मत लिखना। हमारी भूख, हमारी सोच उस विश्वविद्यालय को अमली जामा पहनाने की है, ताकि लाखों बालिकाओं को उसका लाभ मिले। और मैं सबसे पुनः कहूँगा कि जो ये रशिया जा रहे हैं, चीन जा रहे हैं, देश से बाहर जा रहे हैं, बड़े परेशान उनके बच्चे, लड़के लड़कियाँ कैसे माहौल में रह रहे हैं, सब सोचते हैं उनका खान पान, रहन सहन और समाज कैसा है वहाँ। तो मैं सबसे अनुरोध करूँगा कि अपनी बच्चियों के लिए जो ये मेडिकल कॉलेज की जो मैंने बात की है, मैं विशेष रूप से अभिभावकों से कहूँगा कि आप बाद में परेशान हैं, परंतु आपको मैंने रास्ता दिखाया है कि हम किधर जाएं इस समस्या का समाधान करने के लिए। कुहाड़वास विश्वविद्यालय में सबसे पहले मेडिकल कॉलेज की नींव रखेंगे लड़कियों के लिए। तो आप सभी, और सैनिकों का जिला है, आपका कोटा भी है, आप बहुत इच्छुक है, बड़ी शिक्षा है महिला शिक्षा। कहते हैं कि पूरे देश में सबसे ज़्यादा महिला शिक्षक राजकीय यहाँ कार्यरत हैं, तेरह हज़ार के आसपास बताई जाती हैं। तो कहने मतलब ये है कि ये एक बहुत ही सफल और आसान मोमेंट है, परंतु आप इसमें सभी लोग सक्रिय हो जाइए। और विशेष रूप में नेताओं को कहता हूँ, भैया आप अपनी राजनीतिक रूप से आलोचना प्रतिलोचना करते रहें, हमें कोई मतलब नहीं है। हम आपसे हाथ जोड़ के प्रार्थना करते हैं भाइयों, प्लीज़ आप इस चीज़ के लिए सारे तहे दिल से विधानसभा में भी उठाएं, समाज में आगे आकर कार्य भी करें। और आप society का नेतृत्व भी, मैं रीटा संतोष जो ये महिला नेत्री हैं, मैं इनसे कहूँगा, सुमित्रा पता नहीं अभी जिंदी है मर गई, तो सभी ये लोग इधर आएँ जो जो रही हैं विधायिका सांसद, और इस कार्य को आगे बढ़ाएं। हम ये हमारी पुरजोर प्रार्थना, ये मांग है और इसको बनने तक हम हमारा संघर्ष जारी रखेंगे। धन्यवाद।